दोस्तों, आज की इस video में हम बताने वाले हैं कि आप अपने youtube videos के लिए नो copyright free music किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ मेरे दोस्तों, आपने कई सारे वीडियो में देखे होंगे, कई लोगों को देखे होंगे कि जब भी उनका वीडियो चलता है तो उनके वीडियो में थोड़ा थोड़ा music चलता रहता है, थोड़ा कम साउंड में, थोड़ा कम वॉल्यूम में उसका जो music चलता रहता है, वो music किस तरह से डाउनलोड करना है आज के इस video में हम यही बताने वाले हैं। ऐसे अगर आप कहीं से भी music उठा लेंगे और अपने वीडियोज़ में यूज कर लेंगे तो आपको या तो कॉपीराइट क्लेम या तो कॉपीराइट स्ट्राइक देखने को मिलेगा। तो इससे, इस चीज़ से बचने के लिए आज मैं आपको इसी की जानकारी दूंगा कि आप किस तरह से आप अपने youtube videos के लिए आप डाउनलोड कर सकते हैं free music. वो भी यूट्यूब की तरफ से है, ऑफिशियल यूट्यूब दे रहा है आपको, इसमें ना भी कोई क्रेडिट देना पड़ेगा और ना ही कुछ देना पड़ेगा। अगर आप कहीं और से थर्ड पार्टी से अगर लेते हैं, जैसे कि एन सी एस वगैरह हो गया, तो यहाँ से अगर आप अपने music को ऐड करते हैं तो उसमें क्या होता है, आप उसमें, आपको उसमें क्रेडिट देना पड़ता है। लेकिन आज मैं यूट्यूब के ऑफिशियल वेबसाइट से मैं दिखाऊँगा कि आप उसमें कुछ ना ही क्रेडिट देना पड़ेगा ना ही कुछ देना पड़ेगा, सीधा सीधी आपको डाउनलोड करना है और आपको अपने वीडियोस में यूज करना है। उससे पहले बता दूं कि मेरा नाम है राम प्रवेश और आप देख रहे हैं mr ram pravesh चैनल। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह का लेटेस्ट वीडियो इस चैनल पर आता रहता है। गाइस, तो चलिए हम ज़्यादा देर न लगाते हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको जाना होगा आपके मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में। तो आप देख सकते हैं ये है हमारे मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र। यहाँ से हम सिंपली एक बार इसको ओपन कर लेते हैं और जैसे आप क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा सर्च बार। तो आपको इस सर्च बार में क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको लिख देना है यूट्यूब, यूट्यूब डॉट कॉम और यहाँ से आपको सर्च कर लेना है। और जैसे आप यूट्यूब डॉट कॉम लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको कोने में थ्री लाइन ऑप्शन दिखेगा, थ्री डॉट ऑप्शन है, इसके ऊपर सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा डेस्कटॉप साइड, डेस्कटॉप साइड के आगे एक बॉक्स है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो चैनल है यहाँ पे डेस्कटॉप मोड में जो है ओपन हो जाएगा। उसके बाद हम इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं, ऐसा जूम कर लेते हैं और यहाँ पे आपके चैनल का लोगो दिख जाएगा कॉर्नर में, इसके ऊपर सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे दिख जाएगा यूट्यूब स्टूडियो। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन है यूट्यूब स्टूडियो का, इसके ऊपर सिंपली क्लिक कर देना है। और जैसे आपको जैसे आप यूट्यूब स्टूडियो पर क्लिक करेंगे तो आपके चैनल का जो यूट्यूब स्टूडियो का डैशबोर्ड है, वाई टी स्टूडियो का जो डैशबोर्ड है, कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ, मेरे मोबाइल फ़ोन को थोड़ा जूम कर लेता हूँ। और यहाँ पे आपको साइड में बहुत सारा जो है सिंबल दिख जाएगा, बहुत सारा ऑप्शन है। तो आपको क्या करना है, सबसे नीचे वाला जो ऑप्शन है, music वाला सबसे नीचे वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर सिंपली आपको एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको, आपको यहाँ पे सारे का सारे जो music है यहाँ पे आपको नज़र आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं जितने सारे music है ये सब यूट्यूब की तरफ से, यहाँ पे सब free music है। अभी इसमें सब फ्री नहीं है, अभी रुकिए मैं यहाँ तक आ गए तो अभी आप थोड़ा अच्छे से समझ के जाइएगा, नहीं तो आप आधा अधूरा वीडियो छोड़ के जाइएगा तो फिर आप आधा जानकारी बेकार होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमारा ये जो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो सब जो यूट्यूब का लोगो है ना, ये सब free music है, यानी कि यूट्यूब की तरफ से है। इसमें आपको ना ही तो कोई कॉपीराइट स्ट्राइक आएगा, ना ही तो कोई कॉपीराइट क्लेम देखने को मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा। आप इसमें फ्री, फ्री में आप इस सब music को यूज कर सकते हैं अपने वीडियोस में। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, ये जो हमारा music सब है इसको हम प्ले कर देते हैं। यहाँ पे हम प्ले करके आपको दिखा देते हैं। तो प्ले वाले बटन पर हम क्लिक करते हैं और आप सुन सकते हैं हमारा music प्ले हो चुका है। और हम यहाँ ये वाला करते हैं, ये वाला हमने किया, उसके बाद हम ये वाला दूसरा वाला करके देखते हैं। तो कुछ इस प्रकार से हमारा music जो है प्ले हो रहा है। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम साइड में आपको दिखा दूँ, जिस music पे आप प्ले वाला बटन दबा के रखेंगे उस music पे आपको यहाँ पे साइड में जो है डाउनलोड वाला ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। तो जैसे कि हम यहाँ डाउनलोड वाले पे हम क्लिक कर देते हैं और जैसे हमने डाउनलोड वाले पे क्लिक किया तो यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा डाउनलोड का, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। तो और आप, और आप देख सकते हैं हमारा जो music है हमारे फ़ोन में डाउनलोड होना चालू हो गया और डाउनलोड भी हो चुका है। और तो कुछ इस प्रकार से आप डाउनलोड कर सकते हैं music को, किसी भी music को, और इसमें से आप चॉइस कर सकते हैं, प्ले कर करके आप चेक करके देख लीजिएगा, जो music आपको अच्छा लगेगा वो डाउनलोड कर लीजिएगा और बिना किसी टेंशन के आप अपने वीडियो में इस music को इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद एक और चीज़ मैं दिखा दूँ, यहाँ नीचे सबसे नीचे एक ऑप्शन है, यहाँ आप इसको और जूम कर लेता हूँ। यहाँ पे ये जो ऑप्शन है एरो का ऑप्शन है, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक और नेक्स्ट पेज खुल जाएगा आपके music का। तो यहाँ पे एक और नेक्स्ट पेज खुल चुका है। तो यहाँ पे बहुत ढेर सारा आपको music मिल जाएगा। तो आपको जो music पसंद है वो music ले लीजिएगा। और यहाँ पे आपको मैं दिखा दूँ, यहाँ पे एक, यहाँ पे जो ऑप्शन है साउंड इफेक्ट का, ये, ये अभी तो इस पर क्लिक है, free music पे क्लिक है, और यहाँ पे एक साउंड इफेक्ट का भी ऑप्शन है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी आप, यहाँ पे भी साउंड इफेक्ट का ऑप्शन है। तो आपको क्या करना है, आपको free music ही लेना है। यहाँ से free music पे ही क्लिक करके आपको लेना है, तो टेंशन नहीं रहेगा। जो भी आपको ऑडियो लेना है यहाँ से आप ले सकते हैं। उसके बाद मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ, यहाँ पे मैं आपको इसको यहाँ पे जो ऑप्शन है सर्च ऑफ फिल्टर लाइब्रेरी, यहाँ पे जो लिखा हुआ है सर्च ऑफ फिल्टर लाइब्रेरी, तो इसके ऊपर सिंपली क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाएगा track title, genre, mode, artist name, duration. यहाँ आप सर्च करके आप अपना music ढूंढ सकते हैं, अपने हिसाब से ढूंढ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे नीचे जो मुझे दो ऑप्शन दिख रहा है, एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड और नीचे जो है एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड। इसका मतलब ये होता है जब आप ऊपर वाले पे क्लिक करते हैं, एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड पे जब आप क्लिक करते हैं ऊपर वाले पे, तो यहाँ पे आपको कोई भी इसमें जो music है, जितना सारे music है, आप कोई भी इस्तेमाल कर लीजिए अपनी वीडियो में, यानी कि आपको कोई भी क्रेडिट देने का ज़रूरत नहीं है। और यही बात करते हैं हम दूसरी वाले पे, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, फिर से यहाँ से सर्च ऑफ फिल्टर लाइब्रेरी पे क्लिक करता हूँ और, और यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ जो नीचे वाला जो ऑप्शन है एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड, इसके नीचे वाले ऑप्शन पे जब मैं क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मेरा music आ गया है। यहाँ पे ऐसा ये जितना music है आप देख सकते हैं, मैं इसको थोड़ा इधर करता हूँ और यहाँ पे जो सी सी लिखा हुआ है तो यहाँ पे इसका मतलब है कि आ, ये यूट्यूब की तरफ से नहीं है। ये आपको इसका मतलब है कि सी सी जो लिखा हुआ है इसका मतलब है आपको अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका क्रेडिट देना होगा। जब आप ये music इस्तेमाल करेंगे तो आपको अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका क्रेडिट देना पड़ेगा, तो आपको फिर कोई टेंशन नहीं रहेगा, कुछ भी आपको कॉपीराइट स्ट्राइक फिर चाहे कॉपीराइट क्लेम कुछ भी नहीं आएगा। तो आपको मैं दिखा भी देता हूँ कि आपको ये इसका जो क्रेडिट किस तरह से दिया जाता है। तो आपको क्या करना है, जिस भी music को आप इस्तेमाल करेंगे उस music को आपको यहाँ से आपको यहाँ से प्ले कर लेना है, यहाँ से प्ले कर लेना है। जैसे प्ले करेंगे तो यहाँ पे आपको डाउनलोड वाला ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। और यहाँ पे आपको क्या करना है, इस सी वाला जो ऑप्शन है, इस सी वाले ऑप्शन सी जो ऑप्शन है इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। और जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है आपको, ये जो ये जो ऑप्शन है इतना दूर का ऑप्शन है, उसके बाद आपको यहाँ से एक कॉपी वाला जो ऑप्शन है, ये कॉपी वाला ऑप्शन इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो आपको यहाँ पे पूरा का पूरा कॉपी हो जाएगा। और इसी को कॉपी करके आपको क्या करना है, अपने जो वीडियो में आप इस music को इस्तेमाल किए रहेंगे उसी में आपको इसको जो है डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर देना है। यानी कि आपको यहाँ पे कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है, नहीं तो कॉपीराइट स्ट्राइक आएगा, नहीं तो कॉपीराइट क्लेम आएगा। तो यही एक क्रेडिट देना होता है। तो कुछ इस प्रकार से आप अपने youtube videos के लिए free music download कर सकते हैं। गाइस उम्मीद करता हूँ आपको ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। अगर इस चैनल पर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इसी तरह का लेटेस्ट वीडियो इस चैनल पर आता रहता है। गाइस अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन एंड सवाल चल रहा है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसका आंसर जरूर दूंगा। सो गाइस तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। THANKS FOR WATCHING.